वेरी गुड मॉर्निंग आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मैं हूं doctor Vrinda Singh, associate professor home science. आज मैं आपको सामुदायिक विकास के उद्देश्य के बारे में बताऊंगी। पिछले वीडियो में मैंने सामुदायिक विकास के उद्देश्य जो पंडित नेहरू के द्वारा दिया गया था उसके बारे में चर्चा किया था। अगर ये प्रश्न आता है एग्जामिनेशन में, सामुदायिक विकास के उद्देश्य को सामान्यतः कितने वर्गों में या कितने भागों में या कितने प्रकारों में बांटा गया है, तो आप क्या जवाब देंगे? दो, तीन, पाँच, आठ। क्या सीधा सा जवाब होगा? जवाब होगा सामुदायिक विकास के उद्देश्य को तीन भागों में या तीन प्रकारों में बांटा गया है। कितने प्रकारों में? थ्री टाइप्स में। कितने प्रकारों में बांटा गया है? तीन प्रकारों में। कौन कौन से? पहला है आधारभूत उद्देश्य, फंडामेंटल, अंग्रेजी वाली लड़कियां समझे, फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव्स। दूसरा है सामान्य, कॉमन या जनरल, और तीसरा है विशिष्ट, मतलब स्पेसिफिक। स्पेसिफिक सामान्य कहते हैं ना हम लोग सामान्य लोग हैं, अरे वो विशिष्ट लोग हैं। तो इसी प्रकार से सामुदायिक विकास के उद्देश्य को भी तीन प्रकारों में बांटा गया है। पहला है आधारभूत उद्देश्य, दूसरा सामान्य उद्देश्य और तीसरा है विशिष्ट उद्देश्य। तो आज हम आपको फंडामेंटल आधारभूत उद्देश्य क्या है, ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप जब आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड का परीक्षा देते हो या आप एसोसिएट इसके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एग्जाम देने जाते हो लेक्चररशिप के लिए, या GIC के परीक्षा देने जाते हो, इनमें से एक प्रश्न आता ही आता है, आप देखना आता ही आता है। कई बच्चे कहते हैं मैडम हमें एक हज़ार वाली जो NET का आता है, जेआरएफ का आता है, वो सारी सीट को मैंने सॉल्व कर लिया है, मेरे पास आते हैं कॉल। लेकिन बेटा मैं जब तक फंडामेंटल्स आपका क्लियर नहीं होगा, जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा, मैं गारंटी के साथ कहती हूँ आप क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे। इसी तरह से मैं इसका एक एग्जाम्पल बताऊंगी। अब हमारे पास बच्चों ने व्हाट्सएप किया कि मैडम इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, मैं अगले वीडियो में बताऊंगी आपको। अभी तो मैं बस इतना ही बता रही हूँ, आप इसको समझो। जब तक आप फंडामेंटल्स आपका क्लियर नहीं होगा, कंसेप्ट आपका क्लियर नहीं होगा, अगर कुछ भी आप करते हो तो कम से कम अंग्रेजी के आपके ए से जेड तक का लेटर अगर आपको मालूम होता है तो भी तो ही आप आगे का वर्ड और सेंटेंस बना सकते हो। अगर ए से जेड आपको लिखना ही नहीं आता, मालूम ही नहीं है, तो आप कुछ नहीं कर सकते हो। इसी तरह से कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, कोई सा भी चैप्टर पढ़ो, उसका कंसेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। तो सामुदायिक विकास के उद्देश्य को तीन भागों में बांटा गया है, तीन प्रकारों में बांटा गया है। पहला है आधारभूत, दूसरा है सामान्य और तीसरा है विशिष्ट। विशिष्ट मीन्स स्पेसिफिक। अब आधारभूत में, आधारभूत में क्या है? बेसिक। जैसे आपको रोटी, कपड़ा और मकान चाहिए हमें जीवित रहने के लिए, पहला रोटी, कपड़ा और मकान आधारभूत हुआ।
है ना। मकान चाहे हमारा कच्चा हो, पक्का हो, एक कमरे का हो, चाहे हमारा दो कमरे का हो, है ना। कपड़ा हमारा सूती हो, बिल्कुल निम्न कोटि का हो, खाने में हमारा मोटा अनाज हो, ये आधारभूत है। जैसे पहला आता है बेरोजगार को रोजगार उपलब्ध कराना। बेरोजगार जितने भी ग्रामीण हैं उनको उप-, रोजगार उपलब्ध करवाना, ये फर्स्ट फंडामेंटल्स है। सेकंड है ग्रामीणों को सुख सुविधाएं उपलब्ध करवाना। सुख सुविधाएं से मतलब थोड़ी है उनको कि उनके, अ, गांव में आप सिनेमा लगा दो, है ना, ऐसा उनको नहीं चाहिए। आधारभूत उनको नहीं चाहिए। उनको क्या चाहिए, जो जनरल चीज़ें हैं उन वो भौतिक सुविधाएं उनके पास होनी चाहिए। जैसे पीने के लिए पानी की व्यवस्था करना, तो उसके लिए नलकूप लगाना, या उसके लिए चापाकल लगाना, या हैंडपंप लगाना, है ना। गांव का इंटीरियर में है उसको कम से कम सड़क मार्ग से जोड़ देना, तो सामान्य जो सुख सुविधाएं हैं वो उपलब्ध कराना चाहिए। तीसरा है सीमित साधनों में स्पेशलिस्ट की मदद से समस्या का समाधान करना। जैसे ये बेसिक है, सिम-, उनके पास क्या है, गरीब है किसान हमारे यहाँ का, साधन उनके पास सीमित है, पैसा उनके पास नहीं है, उनके पास खेत भी कम है। आप देखो, आप गा-, अगर गांव में बिलोंग करते हो तो क्या होता है, लोगों के पास कितनी खेत है। हमारे दादा के पास फिर भी मानते हो बीस बीघा खेत था हमारे, हमारे दादा के छः भाई, अब बीस को डिवाइड करो कितने में आ जाएंगे, तीन बीघा से भी कम। और अब हमारे चाचा के अगर दो बच्चे हैं, दो बेटा है, तो कितने खेत आएंगे, उनके अगर दो बेटा है तो कितने खेत आएंगे। इस तरह से खेत का बंटवारा होता चला गया, खेत टूटते चले गए। तो अब सीमित संसाधन है, साधन गांव में कितना है, चाहे भूमि हो या अन्य संसाधन हो, कम है, सीमित है, लिमिटेड है, है ना। समझ गए बात को। जैसे हमारे पॉकेट में पैसा लिमिटेड हो, लिमिटेड ही होता है और इच्छाएं हमारी अनंत होती हैं। तो अब यहाँ है कि सीमित साधनों में विशेषज्ञों की मदद से, स्पेशलिस्ट की मदद से, विशेषज्ञों की मदद से आप उनकी मदद करिए, जिससे कि उनका खाने पीने भर खेत में उपज हो जाए। मान लो उनके पास एक ही बीघा खेत है, अब हम उनको ऐसा खेती कराना सिखा दें, इस प्रकार का बीज उनको उपलब्ध करवाएं, इस प्रकार का खेती करने के तरीके बता दें, जिससे कि उनका खाने की समस्या जो है, बेसिक समस्या, वो सोल्व हो जाए, है ना। ये छोटे किसानों के लिए। इसी तरह से जो मार्जिनल किसान है, सीमांत किसान है, इसी तरह से जो बड़े किसान हैं, तो उनके पास जो संसाधन है उसके अनुसार से विशेषज्ञों की सहायता से, स्पेशलिस्ट की सहायता से, एग्रीकल्चरिस्ट की सहायता, सहायता से उनके समस्याओं का समाधान किया जाना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं सामान्य उद्देश्य। बेसिक, जैसे अपने अभी मैंने आपको बताया ना, आवश्यकताएं तीन प्रकार की होती हैं, आपको मालूम है। मुख्य आवश्यकता है जो बेसिक है, जिसके बिना हम नहीं रह सकते, एक तो हवा, पानी, है ना, भोजन। और बेसिक नीड में अगर आता है तो क्या आता है? रोटी, कपड़ा और मकान। हवा आपको कौन देता है? भगवान दे रहे हैं। पानी कौन दे रहा है? भगवान दे रहे हैं। आधारभूत आवश्यकता क्या है, जिसको जो हमारे जीने के लिए, हमें सामान्य से काम करने के लिए एसेंशियल है। फिर आता है आरामदायक, फिर होता है लग्जरियस। पढ़े हो ना? इसी तरह से सामुदायिक विकास के उद्देश्य को तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला आधारभूत, दूसरा सामान्य और तीसरा है विशिष्ट। विशिष्ट मीन्स लग्जरियस। अब देखो, इस पर मैंने अब चर्चा कर लिया, अब सामान्य में आ जाओ। सामान्य में क्या देखते हैं? कृषि पर आधारित उद्योग धंधों का विकास करना। अब कृषि है, पशुपालन है, मत्स्य पालन है, है ना, मुर्गी पालन है, इन काम धंधों का विकास करना। अभी मैंने बताया कि मान लो किसी के पास खेत ही नहीं, बेचारा कहाँ से लाएगा खेत? नहीं तो क्या करते हैं गांव में, दूसरे का खेत लेते हैं, दूसरे का खेत जोतते हैं और फिर उसकी बटाई या कुछ पैसा उसको देते हैं या कुछ हिस्सा देते हैं, है ना। तो कृषि पर आधारित है ना जो भी उद्योग धंधे हैं, जैसे रस्सी बांटना हुआ, चारा का जमा करके चारा को बेचना हुआ, बहुत सारे काम हैं जो कृषि पर आधारित है। और मत्स्य पालन करना, पशु पालन करना, मुर्गी पालन करना, ये सब उद्योग धंधों का विकास करना, जिससे कि जिससे कि ग्रामीण जनता का जिस जो हमारा उद्देश्य है उस उद्देश्य में हमें सफलता प्राप्त हो। इसके बाद है कुटीर उद्योग धंधे का विकास करना। कुटीर उद्योग धंधों का विकास करना। आप कहोगे मैडम कृषि पर आधारित उद्योग धंधों का तो हमने विकास कर लिया, कुटीर उद्योग धंधा क्या होता है सब जानते हो। हमारे गांधी जी ने, बापू ने ग्रामीणों को स्वावलंबी बनाने के लिए कुटीर उद्योग धंधों का स्थापना के लिए विशेष जोर दिया। क्या कहा कि भारत की आत्मा जब गांव में निवास करती है तो वहां के लोगों को रोजगार के तौर पर ऐसे उद्योग धंधे विकसित किए जाने चाहिए जो कि जिनसे उनको फायदा हो। जैसे साबुन बनाना है, मोमबत्ती बनाना है, बड़ियाँ बनाना है, पापड़ बनाना है, है ना, इस तरह का कुटीर उद्योग धंधा, साबुन बनाओ, जो जो चीज़ सरफ बनाओ, जिससे कि लोगों को रोजगार मिले और उनका रहन सहन का स्तर ऊंचा उठे। नेक्स्ट है कि हवादार मकान होना चाहिए। पहले क्या था, ज्वाइंट फैमिली थी, लोगों के पास रहने का मकान नहीं था, एक ही कमरे में पाँच छः सात लोग रहते थे। तो लोगों को एक, अगर एक को संक्रामक बीमारी हुई तो दूसरों को भी हो जाता था। इससे बचने के लिए हवादार मकान की आवश्यकता पड़ती है। मतलब हवादार मकान होना चाहिए, सीलन भरा नहीं होना चाहिए, कम से कम जो मकान है उसमें वेंटिलेशन होना चाहिए। और इसके बाद आधारभूत योजनाओं, उद्देश्यों को अगर हटा दिया जाए, सामान्य उद्देश्य में देखा जाए तो कहते हैं कि विकास की योजनाएं बनाइए। कौन कौन से विकास की योजनाएं बना करके आप उनके रहन सहन के स्तर को ऊंचा उठा सकते हैं। और इसके बाद कहा मनोरंजन। जब आपके पास खाने के बाद रोटी बच जाती है, है ना, पैसा बच जाता है, तो आप क्या करते हो? मनोरंजन करते हो, मनोरंजन के साधन अपनाते हो। अब कैसे मनोरंजन के साधन अपनाते हो ये आपके डिपेंड करता है। कुछ लोग गप्पे मार के कर लेते हैं, कुछ लोग मंदिर में जा कर के नृत्य करके कर लेते हैं, है ना, कुछ लोग गाने सुन के कर लेते हैं, कुछ लोग रेडियो, रेडियो से अपनी मनपसंद चीज़ों को सुन करके कर लेते हैं, और कुछ लोग पिक्चर देख के कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा कि मनोरंजन को नकार नहीं सकते आप, मनोरंजन इज वेरी एसेंशियल, क्योंकि इंसान का काम क्या होता है, काम करते करते इंसान का दिमाग थक जाता है, तो जब वो मनोरंजन करेगा तो इससे उसकी काम में वापस ताजगी और स्फूर्ति आएगी। तो आज मैंने आपको इस वीडियो में आधारभूत और सामान्य उद्देश्य के बारे में चर्चा किया है। वीडियो बड़ा हो जाता है, लंबा हो जाता है, आप लोग देख नहीं पाते हो, तो अब मैं विशिष्ट उद्देश्य के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगी। तब तक के लिए मुझे देव जाने की इजाज़त, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। ठीक है, बाय बाय।